आज हम साबोधाने की किच्डी बनाने जा रहे हैं। मैंने एक क्वाटी साबोधाने भिजा दिये। इसको 6-7 लंटे में भिज जाता है। उसके बाद मैंने एक क्वाटी जीतने सिंदाने लिए हैं। उसे सेख लेना है। शिंदाने ठंडे होने के बाद हमने उससे इस तरह से ग्राइन किया है अधा-धा थोड़ा-थोड़ा देर उसको करके इस तरह कूर-कूरा सा शिंदाने का चुगरा बनाया इसे अब हम इसमें साबु दाने में मिक्स करेंगे पतीले के अंगर ये मिक्स कर लेंगे हम इसी में एक चम मजीतना नमक देंगे आप नमक अपने स्वात के अनुसार डाल सकते हैं और इसे फिर अब हमने एक कढ़ाई ले ली उसमें दो चम मजीतना तेल डाला अप रॉक्सी थोड़ा कम थोड़ा ज्यादा कुछ फरक नहीं बिरता है उसमें हमने जीरा थोड़ा अच्छे से डाला येर अबाउट इतना एक चम मजीतना जीरा डाला और हमने ये बारिक मिर्च काटके रखी है दो से तीन मिर्च बारिक बारिक काटके रखी है यह जीरा होने के बाद हम इसमें जाते हैं अजी फ्रेंच नौरात्री कल रही है इसलिए में सुधा कीचन से सुधा चाहा ये रेशिपी लेके आई है और उपास में सबसे ज्यादा खाय जाने वाली चीज यही है मिर्ची अच्छे से भूननी है हमने इसमें हमने सिंगदाने का तैल यूश किया है अघी भी यूश कर सकते हैं हमारी मिर्ची भून गई है मिर्ची का कलर चैन नहीं हो देना है तभी हमने साबु नने का जो मिक्स्चर बना के रखा है सिंग दाने और नमक के साथ वो इसमें डाल लेंगे ये साबु नने की खिचड़ी नीचे वो ना हो इसलिए चलाते रहनी है और मोटे तले का ही आपने कड़ाई लेनी है देखिए एकदम हमारी खुली खुली सी बन गई है खिचड़ी धरा भी चिपकी नहीं है आप इसी मेटाड से बनाईए आपकी भी ऐसी ही बनेगी फिर हमने उसमें ताजी हरी धन्या डाली है और थोड़ी सी सक्कर डाली है सक्कर ऑप्सिनल है आप डालना चाहे तो ही डालिए मैंने थोड़ा आधा चम्मच सक्कर भी डाले है अभी से हम फिर से चला देंगे इस तरह हमारी ये सावदाने की खिचड़ी तयार हो गई है यह नवरात्री में नवरात्री के लिए उपास में काम आने वाली काम आने वाला एक लेसिपी है आप जरूर बनाईए धन्यवाद इसे मैंने केश्रोल में निम्बू और हरी मिर्ची के साथ अभी से खा सकते हैं तूरर बनाईए ठार कि रजसर खारूर ठाली के लिए उटहाओी है झाल झाल